Students, Welcome to PD Central Academy Online Classes Today, we will learn about Plants Life आज हो पढ़ेंगे Plants के Life के बारे में, को है के जीवन के बारे में We have, we see different kinds of plants around us हम लोग अपने चारों तरब विभीर प्रकार के पौधें देखते हैं सम प्लांट्स, सम प्लांट्स आज बीर, कुछ पौधें बड़े होते हैं वाईल, सम प्लांट्स आज एस्मॉल, जब की कुछ पौधें छोटे होते हैं Some plants, some plants have branches While some plants do not have branches at all और अरों इसको सबस्ते हैं We see different kinds of plants around us हम लोग अपने चारों तरब विभीर प्रकार के पौधों को देखते हैं Some plants are big Some इस होता है कुछ कुछ पौधें बड़े होते हैं While Why कवर्थ होता है जब की Some plants are small कुछ पौधें छोटे होते हैं Some plants have branches कुछ पौधों के पास सखाय होता है While जब की Some plants do not have branches at all जब की कुछ पौधें ऐसे होते हैं जिनके पास सखाय बिल्कुल नहीं होती है At all का अग होता है बिल्कुल At all the earth क्या होता है बिल्कुल तो आपको इतना समझ में आ गया कि हम अपनी चारों तरफ बिल्कुल प्रकार की पौधों देखते हैं उसमें से कुछ पौधें बड़े होते हैं कुछ पौधें छोटे होते हैं कुछ के पास सखाय होती है कुछ के पास सखाय नहीं होती है They are Leaps Fruits Ad Seed Are Difference Difference जब पौधें चोटे बड़े होंगे अलग-अलग प्रकार की होंगे भी भी प्रकार की दिखेंगे आपको तो उनके जो पदिया होंगे उनके जो फल होंगे आपके जो बीज होंगे वो भी क्या होंगे वो भी अलग-अलग प्रकार के दिखते हैं जब आपका हर चीज अलग-अलग दिखते हैं अलग पता अपको के अलग दिखे गाई यह आतना पर्चे दे दिया हम आको प्लाइक के बारे में कि हमारे चाल्टा रफ वी प्रकार के परोद देखते हैं उस पंशें को छोटे होते हैं सुँष के पास अक्षैं नहीं होती है और जब यह अलाग लगूंगे उनकी पतिया उनके फल उनके भी सब अलाग लगूंगे और दिखने में भी अलाग दिखेंगे तो यह होगे आपका प्लांक्स का परिचे हैं अब मैं आपको बताती हूं parts और plans means body को अंग parts of plans पौद्भो का अंग अब यह दिखिए यह मान के चलो यह आपका ground है यह यह दिखिए हूव अपने बीच को लेकि जाते हो हूँ तो इसको क्या करते हो ग्राउंड में बोते हो रख कोई भी बीच लेकि जाते हैं जैसे महान के चलो आपका mango का सिट होता है बहुंबी जमीन होता है उसको बहुते हैं चलो आप यहां पर पर तरफ नीची के तरफ भी गुरो करता है है यहाप का नीचे के तरगेर एक ग्रों करता है इसेका क्या टूची सी यह कड़े मिटी में चाहित साइड ग्रो करते हैं यह आपका लीफ हो गया है कि रहा आपका लीफ और यहां पर आपका जो थावर्स हो जाएंगे देखिए जब यहां जो सीड है और यह भूमी है भूमी के नीचे जो ग्रो करता है ना इसे हम बोलते हैं रूट इसे क्या बोलेंगे पूबर शो ग्रो करता है ना इसे हम बोलते हैं सुट क्या मुअ इसे पून कि the part औफ यहां लिते हो उपे यहां के प्लांस से और प्लांस को हम बता देघिभीज होते हैं तो यहने नीची के तरफ भी धुब्ध करता है और ऑफ उपर के तरफ भी ग्रोता है वह जो नीची मरुदा होता है उसे हम रूट बोलते हैं The part of plant which grows below the ground, below the ground is called root. The part of plant which grows below the ground is called root. मतलब पौधे का वहाँ वाँ वाँ जो जमीन के नीचे ग्रोव करता है उसे हम बोलते है रूट उसे क्या बोलेंगे उसे बोलते है रूट आप हम शूट का डेपिलेशन कैसे देंगे? The part of plant which grows above. above above में सोता है उपर अगिलों में सोता है नीचे above the ground is called the root. तो यह हो गया हमारा डेफिनिशन. सूट है दर, सूट है लीप्स, फ्रूट, बोट्स, एटीसी जो आपका उपर का खाल होता है सूट उसके पास क्या क्या होते हैं? उसके पास पत्तिया होती हैं, उसके पास फालू होते हैं, उसके पास कलिया होते हैं इत्यादी. और जी नीचे कफाग होता है वह हो गया हमारा root. तो आज मैं आपको 5 सब प्लांच पढ़ा दी और प्लांच का परिचे दी. नेक्स्ट वीडियो में हम root के type पढ़ेंगे और suit के बारे में पढ़ेंगे. That's all. Thank you. नूपैंँ! झालओेंगे